नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। उन्नीस सौ अट्ठानवे की वो मूवी,जिसके एक गाने से रातों रात स्टार बन गई थी रानी मुखर्जी, फिल्म के हीरो ने दुखाया उनका दिल। रानी मुखर्जी भारतीय सिनेमा की जानी मानी अभिनेत्री है और उन्होंने भारतीय सिनेमा को कई सुपरहिट फिल्में भी दी हैं। शादी वे शादी के बाद ही पर्दे पर एक्टिव हैं और लोगों की दीवानगी उनके लिए अब भी नब्बे के दशक ही जैसी है। जानी मानी अभिनेत्री ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत राजा की आएगी बारात से की थी, लेकिन कुछ कुछ होता में उनकी भूमिका में उन्हें फेम दिलाया था। इसके अलावा उन्होंने Aamir Khan की गुलाम के साथ भी जबरदस्त लोकप्रियता हासिल भी की थी। इस फिल्म से जुड़े एक किस्से के बारे में हम आपको बता रहे हैं। रानी मुखर्जी ने Aamir Khan के साथ उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई फिल्म गुलाम में अभिनय किया था, जहां उन्होंने ए क्या बोलती तू गाने से हर किसी का अटेंशन लिया और ये सॉन्ग आज भी उतना ही पॉपुलर है। इसी से जुड़े एक किस्से को शायद आप नहीं जानते होंगे, जिसका हम यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। दरअसल शुरुआत में गुलाम के फिल्म निर्माताओं ने रानी की आवाज़ के लिए एक डबिंग कलाकार का इस्तेमाल करने का फैसला किया था। <clears throat> सॉरी, क्योंकि वे अनिश्चित थे क्योंकि उनकी नेचुरल वॉइस फिल्म के सही होगी या नहीं। हाल ही में एक इंटरव्यू में रानी ने फिल्म से जुड़ी कुछ बातें शेयर भी की है। उन्होंने बताया कि कहानी में Aamir Khan को बुरे पुलिस वाले के रूप में देखा जाता था, तभी उन्होंने अपनी आवाज़ की डबिंग को लेकर भी चर्चा की थी। एक्ट्रेस ने गलाता इंडिया को बताया कि यह बहुत सामान्य सी लगने वाली आवाज़ नहीं थी, यह मेरी आवाज़ है और ये अलग है, लेकिन मुझे लगता है कि उस समय यह सिर्फ फैक्ट ये था कि मेकर्स पहले से एक स्थापित एक अभिनेता Aamir Khan के उनके साथ मेरे जैसे यंगस्टर पर बड़ा दांव लगा रहे थे, इसलिए वे थोड़े अनिश्चित थे। यह बातचीत एडिट रूप में हो रही थी और तब विक्रम भट्ट ने समझाया कि इस लड़की की आवाज़ थोड़ी अलग है। रानी ने उसी चैट में जिक्र किया कि उस समय फीमेल एक्ट्रेस के लिए अपनी आवाज़ दूसरों से डब कराना आम बात थी, खासकर अगर उनकी हिंदी अच्छी ना हो। उन्होंने कहा कि आमिर ने उदाहरण के तौर पर श्रीदेवी का हवाला दिया था और याद किया कि कैसे उनकी आवाज़ को कई फिल्मों में डब किया गया था। एक्ट्रेस ने बताया कि श्रीदेवी जी ने अपने जीवन के कई सालों तक उनकी आवाज़ को डब किया और वे मेरी पसंदीदा अभिनेत्रियों में से एक थी। तो मुझे याद है कि आमिर ने मुझसे कहा था कि रानी, तुम्हें पता है कि तुम्हारी पसंदीदा अभिनेत्री श्रीदेवी हैं, उनकी आवाज़ कई फिल्मों में डब की गई थी और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि हमें वही करना होगा जो हमारी फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ होगा। और वो आमिर ही थे जो रानी की आवाज़ के लिए राजी नहीं थे। वे उस दौर के सुपरस्टार ने मेकर्स को अपनी फिल्म गुलाम में अपनी आवाज़ डब करने से मना कर दिया था। जानकारी के लिए आपको बता दें कि गुलाम में मोना शेट्टी ने रानी मुखर्जी को आवाज़ दी थी, जो उन्हीं की तरह हाई पिच वाली वॉइस रखती हैं। बकौल रानी मुखर्जी, उन्होंने बातचीत शुरू ही की और कहा, हमें वही करना चाहिए जो फिल्म के लिए सबसे अच्छा, और हम जानते हैं कि श्रीदेवी जी जैसी अभिनेत्रियों की आवाज़ को कई सालों से डब किया गया और वो लोकप्रिय भी हैं।
हम ये सभी ये महसूस करते हैं कि आपकी आवाज़ अलीशा के किरदार के लिए सही नहीं है, लेकिन मैं नई थी इसलिए कुछ नहीं कह सकती थी। मैं वास्तव में उस समय बहुत दुखी थी क्योंकि मुझे लगा था कि किसी व्यक्ति की आवाज़ ही उसकी असली पहचान है। आज तक मुझे कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि मैं उन्हें गुलाम से पूरी तरह जुड़ी नहीं हूँ क्योंकि यह मेरी आवाज़ नहीं है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.